Hello friends, आज मैं आपके साथ जो प्लान शेयर करने जा रहा हूँ इसका डायमेंशन है 35 feet in width and 45 feet in length equal to 1575 square feet का ये build-up area है। इसमें मैंने एक थ्री बी एच के वाला हाउस प्लान ड्रॉ किया हूँ, ठीक है। तो इसमें जो हमारा Plot area है ये भी 35 फीट इंटू 45 फीट है, हमारा build-up area भी वही सेम है, ठीक है। तो मैंने ये प्लान ऑलरेडी ड्रॉ कर लिया हूँ। अभी मैं उसे वॉल फिलिंग करूँगा, डोर्स वगैरह विंडो वगैरह सब कुछ आइडेंटिफाई करूँगा और आपको आगे आपको एक एक करके डायमेंशन के साथ डिटेल्स में बताते जाऊँगा। तो पहले मैं इसे वॉल फिलिंग कर लेता हूँ। तो प्लान का जो वर्टिकल वॉल दिख रहा है आपको, ठीक है, ये सब वर्टिकल वॉल को मैंने पहले कलर करूँगा, फिलिंग करूँगा। ये जितना मैंने ब्लू कलर में फिलिंग करते जा रहा हूँ ये सब 9 इंच का रहेगा। यहाँ पे मैंने मैक्सिमम दीवार को 9 इंच का रखा हूँ और जहाँ पर 5 इंच का रखने भी चलेगा उसी दीवार को मैंने 5 इंच का रखा हूँ, नहीं तो सारे को सारे 9 इंच का दीवार है, ठीक है। तो ऐसे करके मैं वॉल फिलिंग करते जाऊँगा। वर्टिकल वाले ही कर लिया, इसके बाद हॉरिजॉन्टल वॉल को भी ऐसे ही फिलिंग करूँगा। तो इस तरफ हमारा पड़ोसी का मकान है तो हम यहाँ पे क्लोज कर दिया पूरा, क्योंकि हम लोग इधर वेंटिलेशन रख नहीं सकते, ठीक है। और पीछे की तरफ भी मैंने दोनों रूम को पूरा क्लोज किया हूँ, आप देखा, क्योंकि पीछे की तरफ भी पड़ोसी का मकान है, हमारा प्रॉपर्टी नहीं है। हमने जितना हमारा Plot area है इतना एरिया पे हम लोग पूरा मकान बना रहे हैं, ठीक है। तो पीछे की तरफ भी हम लोग क्लोज कर दिया और इस तरफ भी मकान का राइट साइड भी दूसरों का प्रॉपर्टी है तो हम यहाँ पे भी पूरा क्लोज कर दिया, विंडो नहीं छोड़ा। तो ये जो जितना ब्लू कलर में आप दिख रहे हैं ये सारे पूरा 9 इंच का दीवार है। अब ये छोटा दीवार जो पिंक कलर में करूँगा ये 5 इंच का रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ये पार्टीशन वॉल है, अंदर का दीवार, यहाँ पे आपको कुछ 9 इंच का रखना ज़रूरत नहीं है, इसीलिए 5 इंच का बनाया हूँ मैंने। और बाहर साइड हम लोग क्या करेंगे, बाउंड्री लगाएंगे। हमारा जितना Plot area है यहाँ पे हम लोग 5 इंच का दीवार लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे गेट छोड़ेंगे और पूरा का पूरा 5 इंच का दीवार लगा देंगे यहाँ पे भी, हो गया।
ये हमारा बाउंड्री बना लिया। यहाँ पे एक कलम रहेगा, यहाँ पे एक कलम रहेगा और यहाँ पे एक कलम रहेगा, तीन ठो कलम बाहर में रहेगा। इसके बाद ग्रीन कलर में जितना विंडो है हम कलर कर देंगे, ये सब विंडोज है और ये दोनों वेंटिलेटर, ठीक है। डोर बना लेते हैं अभी, यहाँ पे डोर्स लगेगा, ये चार फीट का डोर रहेगा, ठीक है। यहाँ पे डोर्स नहीं लगेगा, यहाँ पे एक डोर लगेगा। आप चाहे तो ये डोर को इस तरह भी लगा सकते हैं, ये सर, क्योंकि यहाँ से नज़दीक होगा ये, ठीक है। और यहाँ पे डोर लगेगा। ये सारे डोर साढ़े तीन फीट का मैंने रखा हूँ, टॉयलेट कम बाथरूम का दो फीट छः इंच का हो गया। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। अभी मैं इस प्लान के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस प्लान के बारे में आपके डिटेल्स में बताता हूँ। हमारा जो build-up area है या प्लॉट है, ये 45 फीट लेंथ है इधर, और जो विड्थ है प्लॉट का ये है 35 फीट का है, ठीक है। तो हमारा जितना प्लॉट है इतना एरिया को पूरा पूरा कवर करके हमने हमारा मकान बनाए हैं। तो यहाँ पे हमारा रहेगा एंट्रेंस, घर को हम एंट्री करेंगे यहाँ पे। यहाँ पे एक नौ फीट या दस फीट का हम लोग गेट लगाएंगे, बड़ा सा गेट जो हमारा मेन गेट है, ठीक है। और एंट्री करेंगे तो ये रहा हमारा car parking, पार्किंग के लिए स्पेस है। तो इसका चौड़ाई रहेगा यहाँ पे ग्यारह फीट चार इंच का और लेंथ रहेगा यहाँ से यहाँ तक की बाउंड्री तक की यह है सोलह फीट चार इंच का। बड़ा सा स्पेस है, एक साथ बाइक कार सब पार्किंग हो पाएगा आराम से, ठीक है। इसके बाद जब लेफ्ट तरफ देखेंगे तो हमको एक स्पेस मिलेगा, आपको बड़ा सा स्पेस है ये भी। ये विड्थ में रहेगा साढ़े आठ फीट, आठ फीट छः इंच और लेंथ में रहेगा यहाँ से यहाँ तक की ये इलेवन प्लस ये ten, twenty one, twenty two feet six inch का, ठीक है। तो इतना बड़ा सा स्पेस मिल गया आपको गार्डनिंग करने के लिए। हम यहाँ पे जो पेड़ वगैरह छोटा-छोटा जो फूल का पेड़ लगाते हैं और भी आप वेजिटेबल का पेड़ भी यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ये रहा हमारा मेन डोर। तो ये पहला हमारा Drawing Room है।
तो इसका चौड़ाई रहेगा ग्यारह फीट और लेंथ रहेगा तेरह फीट का। इसके बाद इसके सीधे सीधे जब देखेंगे तो ये हमारा एक गेस्ट बेडरूम है और बेडरूम वन इस प्लान का हमारा पहला बेडरूम। इसका चौड़ाई रहेगा ग्यारह फीट और लेंथ रहेगा तेरह फीट का। इसके बाद यहाँ पे एक आर्च रहेगा साढ़े तीन फीट का, तीन, साढ़े तीन फीट का। आएंगे, एंट्री करेंगे तो ये जो बड़ा सा रूम है ये है हमारा dining cum living room, living room. इसका चौड़ाई मिलेगा दस फीट और लेंथ मिलेगा तेरह फीट का, ठीक है। फिर इस कॉर्नर पे हम पूजा के लिए अरेंज कर सकते हैं यहाँ पे, और आपको जगह नहीं होगा तो विंडो को थोड़ा इधर खिसक देंगे तब आपको स्पेस मिल जाएगा पूजा करने के लिए। और ये रहा हमारा कॉमन टॉयलेट कम बाथरूम। ये वाला आप इधर भी लगा सकते हैं, नज़दीक होगा यहाँ से आपको। ये वाला दरवाज़ा मैंने इधर लगा दिया हूँ। तो ये रहा हमारा कॉमन टॉयलेट कम बाथरूम, जिसका चौड़ाई लग रहेगा पाँच फीट आठ इंच और लेंथ रहेगा सात फीट का, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने ऊपर जाने के लिए, छत के ऊपर जाने के लिए सीढ़ी बनाया हूँ। सीधे जाएंगे इसे, फिर राइट टर्न लेंगे, ठीक है, फिर इसके ऊपर इसे जाएंगे हम। तो ये जो सीढ़ी का जो चौड़ाई मैंने साढ़े तीन फीट का रखा हूँ, ठीक है, तीन फीट छः इंच का। ऐसे आएंगे, यहाँ पे लैंडिंग करेंगे, फिर इसके ऊपर जाएंगे। इसके बगल में ये वाला एक बेडरूम है, ये हमारा सेकंड बेडरूम। इसका चौड़ाई रहेगा ग्यारह फीट और लेंथ रहेगा तेरह फीट का, ठीक है। और ये रहा हमारा किचन, इसका चौड़ाई मिलेगा सात फीट छः इंच और लेंथ रहेगा दस फीट का, ठीक है। इसके बाद जब हम सीढ़ी के नीचे से देखेंगे तो राइट तरफ आपको और एक रूम मिलेगा। ये है हमारा मास्टर बेडरूम और बेडरूम थ्री, इस प्लान का ये तीसरा बेडरूम है। इसका चौड़ाई रहेगा आपका ग्यारह फीट और लेंथ रहेगा तेरह फीट का। इसके साथ मैंने एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम भी रखा हूँ, जिसका चौड़ाई चार फीट रहेगा और लेंथ रहेगा सात फीट का।
ठीक है। तो पीछे की तरफ जो पीस दिख रहा है ये वाला, ये हमारा ये ओ टी एस रहेगा, ओपन टू स्काई वेंटिलेशन के लिए। यहाँ पे हम इधर वेंटिलेशन होगा, इधर भी वेंटिलेशन होगा और टॉयलेट दोनों को भी वेंटिलेशन होगा। इसका चौड़ाई छः फीट रहेगा और लेंथ रहेगा दस फीट का, छः इंटू दस का ये हमारा ओ टी एस रहेगा ओपन स्काई। तो हम चाहे तो यहाँ पे एक दरवाज़ा लगा के, यहाँ पे हम दरवाज़ा लगा लेंगे तो हमको ये स्पेस भी यूज में आ जाएगा बाहर के साइड बैठने उठने के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। आशा करता हूँ आपको मेरा ये प्लान, मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो एक लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you.